विद्सिटी चल्लबर्स की खास पेशकर्श जहागी बीर तरगाह से दो किलोमीटर पहले छे हजार उपए पर स्क्वार ग्यार शमशाबाद एयरपोर्ट से कुछी दूरी तो जल से जल हमसे रब्ट अधा करें विद्सिटी चल्लबर्स प्राइबिट लिबिटेड बिहाइड चॉइस फंक्शन हॉल वी आईपी कॉलिडी चल्राइन कुट्टा हैदरबाद आप तमाम को रमजान मुखद्स की पुर्खलोस मुबारक बादे पेश की जाती है वो रमजान की राते वो रख की इनायते वो रहमतों का नुजूल वो नेकियों का हसूल वो अबादत का शौख वो तिलावत का जौख वो गुनाहों से दूरी वो तमाम राते नूरी वो तरावी के सिलसले जीहा नाजरीन फिर एक मरतबा आपके और हमारे लिए अबात आरिए ग्यारा मार्च बरोज फीर की शाम चांड नजर आने की सूरत में शेर है अबादत में रमजानलमबारक का बड़े ही शानदार पैमाने पर आगास हो चुका है मतारिक शेर हैदरबाद में रमजानलमबारक के मखदस महिने की आमद म्जभी जोश और इज्टमाई जजबे के एक अनोके इंतिजात से जाहर होती है हिदरबाद में इबादत गुजारों ने आज पहली नमाज तरावी अदा करते हुए रमजान के मुखदस महिने का वालेहना तरीखे से इस्तखबाल किया हिदरबाद की तारीखी मक्का मजजीद को बड़ी ही खूबसूरती से रोशनियों से सजाया गया नमाजियों की एक बड़ी तेदाद यहां पर मौजूद थी नमाज तरावी जो के ठीक 9 बजे यहां पर अदा की जा रही है जहां मौलाना रिजवान खुरेशी साहब की इमामत में यहां पर रोजाना तीन पारे सुनाने की सादत हासिल की जाएगी इस मोखे पर कई सारे सरों का समंदर यहां पर नमाज तरावी में देखा गया पेशेस खिसोस में चन्मनाजियों एशेन नमाइन रिपोर्टर शेख मुहम्मद की एशेन टीवी नियोस के लिए यह खिसोसी रिपोर्ट अमाद नाजियने किराम अल्लह सुछानों का हम सब मुसल्मानों पर यहसान करीम है कि उसने फिर हमें रमदान करीम की सादतों से उसकी रहमतों से माला माल होने का एक मौखा इनायत फरमाया है जी हाँ अल्हमदुल्लह अल्लह के करम से अजुन नभी करीम सल्ल्लाहु आल्यूसल्म के सद्खत उ फैल से आज हंदुस्तान भर में चांद नजर आ गया रमदान करीम का जिसकी वजह से इसके साथी साथ सारे मुसल्मान अल्लह की याद में अल्लह के धिकर के लिए तरावीह की अदाईगी को अंजाम देने के लिए सारे मुसल्मान अपने अपने मसाजित को रुख कर चुके हैं और अज पहली तरावी मुकम्ल हो चुकी है और मैं यहां से तारीखी मक्काम अजिस से आपके सामने हाजिर हूँ और हजार हां मुसल्मानों ने यहां पर आज पहली तरावी को अदा किया और हमदो ल्ला यह सिलसले और 10 दिन तक जारी रहेगा यह ढ़ें यहें 10 दिन तक 3 तिन पारों के सिलसले से एक दहा मकम्ल किया जाएगा तो मैं तमाम नाजीरिन से सामय जा जारिश करता हूं कि जो माहें Maahein Ramadanun Mbarak है Allah ने हम सब को अताव फरमाया है इसको बहुस्न वखुबी कमा हख़ु आप हजरात अदा करने की इसको कोशिश करें जैसा के हदीस शरीफ में आ ल्लह के रसूल सलल्लाहु आलिही वसल्म इर्शाद फर्माते हैं रमजान المبارک में जो अबादतें की जाती है जो फर्ज नमाजें अदा की जाती है अब आपको दिया गया है और फिर इक और एक और एक हदीस में हुदू नबी करीम सलल्लाहु आलिहों से रिवायते है कि आप जब मेंबर पर तश्रीफ ले गए खुत्बा इरिशाद फर्माने के लिए तो जब पहली सिड़ी पर आपने खदम रखा तो फर्माया आमीन और पिर जब दूसरी सिड़ी पर खदम रखा आपने फर्माया आमीन पिसी तरीखे से तीसरी सिड़ी पर आपने खदम रखा तो फिर फरमाया आमीन और फिर खुद्बा होने के बाद सहाबाए किराम ने हुजूर से इशाद पूछा गया आपने जब मेंबर पर पहली और दूसरी और तीसरी सिड़ी पर खदम रखते वक्त आमीन आमीन कहा हमको समझ में नहीं आए मामला तो अजूर नबी करीम स्ले लाह आलिए सल्म ने इरिशाद फरमाया के जब मैं पहली सिड़ी पर खदम रख रहा तो जिबरِ अमीन ने कहा के हला को बर्बात हो जाए वो शच्छ्स जो अपने वालिदेन को पाया उननी कि खिदमत से महरूम रख जाये तो मैंने कहा आमीन पी जब मैं पूसरी सिड़ी पर खदम रखा तो जिबरील अमीन ने कहा कि हला को बरबाद हो जाए और तबाह हो जाए वो शख्स तो रमदान करीम का महीना पाए और उसकी रहमतों और साधतों से महरूम रहे तो मैंने कहा आमीन तो इससे हम कोई मालूम हो रहा है कि अगर हम रमधन करीम को ऐसे ही गुजार देते हैं, तो अल्ला की रहमतों से, उसकी सादतों से हम महरूम हो जाएंगे, तो हम झाहिए कि रमधन करीम को कमा हखहु अदा करें, और एक आधिस्में हुजारू ने पर्माया कि रमधन का पहला आशरा रहमत का आशरा है, ये तो र ह ाईरभाद को मुसल्मानों से अपिल करता हूं कि वो रमदान करीम को कमाहकईए खोड़ा करने की पूरी कोश़िश करें और रमदान के पूरे थीस रोजे रहते हुए रमदान के पूरे तीस दिन दिन विएस रौकात तरावी کے नमाजों के ज़रिये लुस्त को इधिताम पजीर करें आप हज़राइड और फिर गोई रोजा ना छोड़ें और जिकर और अज़िए झर और अपकर आखरेए हुए और आखर Арहिरे अच्छी असिरे में इतिकावar फ्रावां फर्माई फर्माई थै। तो बीमार है और जखमी है मुला करीम जल से जल चिपाय को लिया अता फर्मांगो वसल्लाव ताला अला खेरी खल्किही वनूर आशी ही स्यदिना मुहम्मद वाला आलिही वा अस्थाबी इत्माईन नासरीन क्या आप भी बालों के जड़ने वक्त से पहले सुफेद होने चेहरे पर दाख दबे कील मुहासे या फिर जूरियों से परिशान हाल है या फिर दातों के मसाईल से दो चार है तो आपके सभी मसाईल का हल रिवास फेस एंड टीथ एस्थेडिक्स के पास मौझूद है झाल झाल